Hello and welcome back to my channel. आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने tata punch के ऑडोमीटर रीडिंग कैसे सेट और रीसेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जो ऑडोमीटर में जो टाइम फॉर्मेट है उसे कैसे आप सेट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इसमें फोर पी एम टाइम बता रहा है, जब एक्चुअली में बारह बज के एक मिनट हो रहे हैं रात के। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे रीसेट करना है। तो सबसे पहले आपको ये सेट बटन को प्रेस करना है ऐसे, तो ये स्क्रीन डार्क हो गया और आर फॉर्मेट ब्लिंक होने लगा। अब मैं इसमें कंटिन्यूसली प्रेस करूंगा विदाउट विदाउट एनी एनी गैप्स। ये देखिए, अभी मैं फिर से कर रहा हूँ, five six seven eight nine ten eleven twelve. अभी बारह बज के दो मिनट हो रहे हैं, तो अब मैं थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करूँगा। ये देखिए, अब ये चले गया आ, मिनट फॉर्मेट पे। फिर से लॉन्ग प्रेस करूँगा, ये भी मिनट फॉर्मेट पे है। अब यहाँ पे मैं सेट करूँगा टू। अब फिर से लॉन्ग प्रेस करूँगा, ये देखिए अब ये ए एम पी एम पे आ गया। अब बारह बज के दो मिनट हो रहे हैं, यानी कि ए एम पे है। ये हो गया। इसके बाद मैं अभी इसे लॉन्ग प्रेस करके रखूँगा तो ये सेट हो जाएगा। ये देखिए, अब ये मैंने लॉन्ग प्रेस कर दिया, अब ये टाइम सेट हो गया। अब इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने TRIP METER, odometer कैसे सेट कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पे आपको ये मोड बटन बटन को दबाना है ऐसे, तो यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी दिखाएगा और ऑडोमीटर रीडिंग। उसके बाद एक और बार दबाना है तो आपको ट्रिप ए का डिटेल्स बताएगा। अभी मैंने ट्रिप ए सेट कर दिया है ज़ीरो पे, तो अभी ये ज़ीरो दिखा रहा है। और इसमें आपको kilometre per litre mileage, car की माइलेज कितनी वो भी आ, आ, समझ में आ जाता है, उसमें पता चलता है। तो आपको करना ये है कि ट्रिप ए में लाने के बाद में सेट बटन को दो सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करना है। ये हो गया। अगर आपको ट्रिप बी का करना है तो आप बी पे जाइए, दो सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस कीजिए सेट बटन को और ये अपने आप ही ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से आप अपने पंच का मीटर रीडिंग और ऑडोमीटर रीडिंग और TRIP METER सेट और रीसेट कर सकते हैं, टाइम भी सेट और रीसेट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो मेरे वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके सब्सक्रिप्शन से ही हमें प्रोत्साहन मिलता है और हम नए नए वीडियोस बनाते हैं। And please do let me know in the comment how you like this information, how much you like this information, and was this information helpful for you. Thanks for watching this video. Have a wonderful day ahead.